मित्रों नमस्कार, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में निःशुल्क खाता किस तरह से खोला जाता है बताऊंगा। जी हाँ मित्रों, आप अपने मोबाइल से इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट निःशुल्क ओपन कर सकते हैं। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के एटीएम से आप फ़ोन पे चला सकते हैं। एटीएम का चार्ज पच्चीस रुपया आपको देना पड़ सकता है। तो मित्रों, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट ओपन करने के लिए हमको सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर से IPPB India post payment bank का एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ता है। तो चलिए यहाँ पर हम इंस्टॉल कर रखे हैं। अब इसको हम ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज दिखाई देगा। यहाँ पर हमको ओपन योर अकाउंट नाउ पर क्लिक करना है। इस पर हम जब क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज यहाँ पे ओपन होगा। यहाँ ऊपर हमको मोबाइल नंबर डालना है जिसका कि हमें खाता खोलना है, और नीचे यहाँ हमको पैन नंबर डालना है। देखिए जो पैन लिखा हुआ है यहाँ पर हमको पैन नंबर डालना है। तो मित्रों देखिए ऊपर हमने यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल दिया है, उसके बाद नीचे यहाँ पे हमने पैन नंबर डाल दिया है, और अब हम कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। नीचे नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो देखिए ओटीपी यहाँ पे मांग रहा है। तो जो मोबाइल नंबर हम वहाँ डाले हैं उस पर ओटीपी आएगी, वो ओटीपी हमको यहाँ पर डालना है। ओटीपी डालने के बाद सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अब हमको आधार नंबर डालना है। तो यहाँ पर हमने आधार नंबर डाल दिया है, दो बार डालना है आधार नंबर। इसके बाद नीचे बॉक्स पर टिक करना है, दोनों बॉक्स में नीचे सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करने पर एक बार और यहाँ पे ओटीपी मांगेगा, तो यहाँ पर इसको एक बार और ओटीपी डाल के और सबमिट पर क्लिक करना है। फिर से सबमिट पर क्लिक करने के बाद देखिए ये एक नया पेज यहाँ पर ओपन हुआ है। यहाँ पर हमको पर्सनल इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन पर जब हम क्लिक करेंगे तो हमने जिनका आधार नंबर डाला है देखिए उनकी यहाँ पर फ़ोटो भी दिखाई देगी और नाम भी दिखाई देगा। यहाँ पे इनके माताजी का नाम सबसे ऊपर वाले रो में हमको डालना है। इसके बाद हस्बैंड वाइफ नेम ये वाला ऑप्शन आप छोड़ सकते हैं। उसके नीचे मदर्स नेम डालना है आपको एक बार फिर से। नीचे फादर्स नेम ऑटोमेटिक लिखा हुआ आ रहा होगा, नहीं आ रहा है तो आप डाल दें। उसके नीचे ईमेल, ईमेल आपको डालना है और नीचे पैन कार्ड का जो आपका नाम है वो ऑलरेडी यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। और अब नीचे सेव के ऑप्शन पर आप क्लिक कर दें। सेव के ऑप्शन पर क्लिक करने पर देखिए पर्सनल इन्फॉर्मेशन के सामने सही का निशान आपको दिखाई दे रहा है। ठीक, अब हमको नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है तो एक इस तरह का पेज यहाँ पे ओपन होगा। यहाँ पे आप थोड़ा सा रीड कर सकते हैं और नीचे फिर इसके बाद सेव पर आप क्लिक कर दें। तीसरे ऑप्शन में जाएं आप, नॉमिनी, नॉमिनी डिटेल पर अब आप क्लिक करें।
यहाँ पर अकाउंट में यदि आप नॉमिनी रखना चाहते हैं तो ऊपर यस के बॉक्स पर टिक करें। यदि आप अकाउंट में नॉमिनी नहीं रखना चाहते हैं तो नो पर टिक कर दें और नीचे सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर दें। तो चलिए, हमको नॉमिनी नहीं रखना है तो हम नो पर टिक करके और सेव पर क्लिक कर रहे हैं। सेव पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे अब हमको एडिशनल इंफॉर्मेशन पर क्लिक करना है। एडिशनल इंफॉर्मेशन पर हमको ये पूरी डिटेल्स भरना है और यहाँ पे देखिए पूरा डिटेल्स हमको ठीक ठीक से भरना है और इसके बाद नीचे आप देख लीजिए नो के बॉक्स पर हमको टिक करना है। ठीक, नो पर टिक करने के बाद नीचे सेव का बटन आपको दिख रहा है, सेव पर आप क्लिक करेंगे। सेव पर क्लिक करने पर एक नया पेज यहाँ पे देखिए ओपन होगा। आखिरी स्टेप है ये अकाउंट इंफॉर्मेशन। ठीक, अकाउंट इंफॉर्मेशन पर क्लिक करने पर यहाँ देखिए रिक्वायर एन अकाउंट स्टेटमेंट, यहाँ पे हमको यस पर टिक करना है। ठीक, इसके बाद नीचे उसके mode of account statement delivery, इस पर हमको क्लिक करके हमें ऑनलाइन चूज करना है। या देखिए यहाँ पे हमको ऑनलाइन चूज करना है तो हमने कर लिया। अब नीचे हमको देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा I agree to received, इसके बॉक्स पर हमको टिक करना है और इसके बाद नीचे टर्म एंड कंडीशन का बॉक्स, इस पर हमको टिक करना है और इसके बाद सेव पर क्लिक करेंगे। सेव पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ हमारा ये पूरा डिटेल्स ओके हो चुका है। अब हम यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पूरा हमारा एक बार ये पूरा डिटेल्स हम यहाँ पे इसको रीड करेंगे। रीड करने के बाद यदि हमारा ये पूरा डाटा सही तरीके से दर्ज किया गया है तो हम फिर कंफर्म के ऑप्शन पर नीचे कंफर्म की बटन दिखाई दे रही है उस पर हम क्लिक कर देंगे। तो चलिए कंफर्म पर क्लिक करते हैं। कंफर्म पर क्लिक करने के बाद देखिए फाइनली लास्ट ओटीपी हमारे मोबाइल नंबर पे आई होगी, उसको यहाँ पे हमें डालना है। तो चलिए ओटीपी डाल देते हैं। मित्रों, ओटीपी डालने के बाद जैसे ही हम सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका अकाउंट यहाँ पे जनरेट होकर आ गया है। ठीक, ऊपर आपका सीआईएफ नंबर, जिसको कस्टमर आईडी बोलते हैं, सीआईएफ नंबर आपको ऊपर दिखाई दे रहा है, उसके नीचे आपको अकाउंट नंबर दिखाई दे रहा है। तो मित्रों, आप इसको कहीं लिख कर रख लेंगे और इसका यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। नज़दीकी पोस्ट ऑफिस में जाकर इस अकाउंट का एक बार आपको केवाईसी ज़रूर करवा लेना है। तो मित्रों, हमने जो अभी अकाउंट ओपन किया है उसको अब हम इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के एप्लीकेशन में लॉगिन करके दिखाएंगे आपको। तो चलिए ये एप्लीकेशन पर हम क्लिक कर लेते हैं। अब इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन हो रहा है। अभी जब हमको अकाउंट ओपन करना था तो हम ओपन your account now पर क्लिक किए थे। अब हमको अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे डाल के लॉगिन करना है तो हम लॉगिन now पर क्लिक करेंगे।
यहाँ पर हम अपना अकाउंट नंबर डालेंगे जिसका कि हमने अभी स्क्रीनशॉट लिया है और उसी स्क्रीनशॉट में आपको कस्टमर आईडी भी मिली है। वो कस्टमर आईडी आप यहाँ पे डालेंगे जिसका आपने खाता खोला है, उसका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आप डालेंगे। खाता खोलते समय सबसे पहले जो मोबाइल नंबर आपने डाला था वो मोबाइल नंबर यहाँ पे हमको डालना है और रजिस्टर पर क्लिक करना है। तो चलिए हम कर लेते हैं। तो मित्रों ध्यान दीजिएगा, अकाउंट नंबर हमने यहाँ पे डाल दिया है, कस्टमर आईडी डाल दिया, डेट ऑफ बर्थ हमने डाल दिया और हमने मोबाइल नंबर डाल दिया। अब हम नीचे रजिस्टर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। रजिस्टर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक बार हमको न्यू पिन बनाना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे न्यू पिन बना लेते हैं। तो मित्रों यहाँ पे हमको चार अंकों का पिन बनाना है। हमने पिन बना लिया। चार अंक हम ऊपर यहाँ पे डालेंगे और जो चार अंक हम ऊपर डालेंगे वही चार अंक हमको यहाँ नीचे डालना है। और नीचे देखिए सेट एम पिन के ऑप्शन पर हमको क्लिक करना है। तो सेट एम पिन पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ हमारे मोबाइल नंबर में एक बार ओटीपी आएगा तो हम यहाँ पे ओटीपी डाल देंगे। तो मित्रों आप देख रहे हैं हम ओटीपी डाल के जैसे ही सबमिट पर क्लिक करते हैं तो रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल का मैसेज यहाँ पर आ चुका है। तो मित्रों रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल होने के बाद चलिए हम इस एप्लीकेशन को ओपन करके एटीएम कार्ड किस तरह से प्राप्त कर सकते हैं ये बता देते हैं। तो इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद वही चार अंक जो हमने बनाए थे पिन अपना, वो पिन यहाँ पे हमको डालना पड़ेगा। पिन हम जैसे ही डालेंगे तो हम इसके होम पेज पे आ जाएंगे। तो हम चलिए पिन डाल देते हैं। तो मित्रों चार अंकों का पिन डालने के बाद कुछ इस तरह का पेज यहाँ पे ओपन होगा। यहाँ देखिए कार्ड्स, कार्ड्स के ऑप्शन पर हमको क्लिक करना है। अब यहाँ पे हमको वर्चुअल डेबिट कार्ड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो चलिए क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका एटीएम दिखाई दे रहा है। देखिए अब यहाँ पर व्यू कार्ड डिटेल, ठीक है, व्यू कार्ड डिटेल पर जब हम क्लिक करेंगे तो हमको पूरा एटीएम नंबर यहाँ पे दिखाई देने लगेगा। एटीएम वैलिड डेट और सीवीवी नंबर भी यहाँ पर हमको दिखाई देने लगेगा। तो मित्रों इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल अनमोल ज्ञान 481 को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी प्रत्येक वीडियो आपको मिलती रहे, आप उसका लाभ उठा सकें। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।